आज से ठीक तीन साल पहले आज ही के दिन रात के आठ बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आपके जेब में जितने भी पाँच सौ और हज़ार रुपए के नोट थे उनको बिल्कुल बेकार कर दिया था। वहीं के वही थे आपके नोट, लेकिन उसका कोई फायदा नहीं रहा। इसको क्या कहा गया था? नोटबंदी, यानी कि demonetisation. क्यों किया गया था? इसलिए ताकि काला धन सारा जो छिपा हुआ है वो बैंकों में वापस चला जाए और सारा का सारा देश बिल्कुल वाइट मनी पे चले। क्या ऐसा हुआ है? इसका हिसाब आज लगाएंगे इकोनॉमी का हिसाब किताब में, देखते रहिए। जब तीन साल पहले demonetisation यानी कि नोटबंदी हुई थी, तब मैं कैश उतना यूज़ नहीं करता था। मैं तब भी क्रेडिट कार्ड यूज़ करता था, ऑनलाइन पेमेंट बहुत सारा करता था और मेरे पास उतना कैश नहीं होता था, तो मुझे उतना प्रॉब्लम नहीं हुआ। लेकिन मेरे जैसे लोग भी अगर कोई घर पे काम करने आए, जो सब्जी वाला हो या घर से जो कूड़ा लेके जाता हो, प्लम्बर हो, इलेक्ट्रिशियन हो, इन सबको मैं भी कैश में ही पे करता था। तो कैश की ज़रूरत मुझे भी थी। अब आप सोचिए उसी तरीके से प्लम्बर, इलेक्ट्रिशियन या कूड़ा जो उठाता है या जो घर में काम करता है, उसको कैश की कितनी ज़रूरत थी। वो तो क्रेडिट कार्ड नहीं यूज़ करते थे, वो तो पेटीएम वाले नहीं थे, बहुत सारे लोगों के तो बैंक अकाउंट भी नहीं थे, चाहे उनके लिए नए अकाउंट जनधन के खोले भी गए हों, उसमें पैसा नहीं था। हमारे देश में ज़्यादातर कारोबार कैश में चलता था 2016 में और आज भी चलता है। आप अगर देख ले कि कितना कैश का वैल्यू डिमोनेटाइज कर दिया गया था, तो 100 रुपए अगर टोटल कैश हमारे देश में था, छियासी रुपए उसमें से हटा दिया गया था, वो बिल्कुल बेकार हो गया था। हाँ, मोदी जी ने कहा था कि 2-3 हफ्ते में सारा पैसा वापस आ जाएगा, आप बैंक में जमा कीजिए, 2-3 हफ्ते में, चलिए एक महीने में आपको सारा पैसा वापस मिल जाएगा। लेकिन वो कैश सिस्टम में आते आते एक साल हो गए। हाँ, ये भी कहा गया था कि काला धन जिनका है बहुत लोग वापस नहीं देंगे और वो सारा पैसा क्या होगा, आरबीआई सरकार को दे देगी और इससे सरकार खर्च बढ़ाएगी। लेकिन 99% पैसा सिस्टम में वापस आ गया था। इसका मतलब है काले धन वाले को कोई फर्क नहीं पड़ा। अब आप मेरे जैसे लोगों को ले लीजिए, हमारा सारा पैसा बैंक के सिस्टम से ही आता है, इसलिए मैं पेटीएम यूज़ कर सकता हूँ, क्रेडिट कार्ड यूज़ कर सकता हूँ, डेबिट कार्ड यूज़ कर सकता हूँ या बैंक से ही सीधा ट्रांसफ़र कर सकता हूँ, मुझे कैश की उतनी ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन आप गांव में किसान ले लीजिए, खेत मजदूर ले लीजिए, जो कंस्ट्रक्शन साइट पे मजदूर है वो ले लीजिए, प्लम्बर ले लीजिए, इलेक्ट्रिशियन ले लीजिए, ड्राइवर ले लीजिए, जो घर में काम करते हैं वो ले लीजिए, सब्जी वाला ले लीजिए, ये सब सिर्फ कैश पर ही निर्भर करते हैं। अगर आप हमारे देश में 10 कामगार ले लें तो उनमें से 4 तो खेती में हैं, या तो किसान हैं या खेत मजदूर हैं। साथ में अगर बाकी 6 आप ले लें, उनमें से 4 इनफॉर्मल सेक्टर में काम करते हैं, यानी कि छोटे मोटे उद्योग में काम करते हैं, कहीं पे मैकेनिक है, कोई ढाबे में काम करते हैं या किसी दुकान पर है या किसी ने अपना कोई रेड़ी लगा रखा है, ऐसे काम ज़्यादातर करते हैं। नोटबंदी होने से क्या हुआ, इनमें से बहुतों का काम छिन गया और जो काम करना चाहते थे उनको क्या करना पड़ा, उधारी में काम करना पड़ा। उनको जाके कहना पड़ा कि मैं काम कर दूंगा, आप बाद में पैसे दे देना। शुरू से बहुत सारे अर्थशास्त्रियों ने कहा था कि इससे बहुत सारा नुकसान होगा पूरे अर्थव्यवस्था को। कुछ अर्थशास्त्री थे जिन्होंने कहा नहीं ये अच्छा है। उनमें से एक हैं हार्वर्ड के प्रोफेसर जो अभी आईएमएफ के चीफ इकोनॉमिस्ट है, Gita Gopinath. उन्होंने कहा था कि ये अच्छा है, ऐसा होना चाहिए। अब तीन साल बाद Gita Gopinath और तीन और सीनियर अर्थशास्त्रियों ने एक पेपर लिखा है जिसमें वो कहती हैं कि नोटबंदी के कारण अर्थव्यवस्था तीन प्रतिशत गिरा है और साथ में नौकरियां तीन प्रतिशत कम हुई हैं, लोन दो प्रतिशत घट गया है। इसका मतलब अगर नोटबंदी नहीं होती तो साढ़े पाँच परसेंट के जगह हमारा विकास दर साढ़े आठ प्रतिशत होता 2016-17 में। बहुत सारे स्टडीज हुए हैं कि नोटबंदी के कारण नौकरियों पर क्या असर पड़ा है और सब कहते हैं कि लाखों में नौकरियां गई हैं। एक कहता है कि 50 लाख नौकरियां गई हैं नोटबंदी के कारण और सीएमआई के महेश व्यास कहते हैं कि नोटबंदी के तुरंत बाद लगभग डेढ़ करोड़ नौकरियां गई थी। नोटबंदी के कारण एक बहुत बड़ा धक्का रियल एस्टेट सेक्टर को लगा था, क्योंकि बहुत सारा वहां पे जो काम होता है वो कैश में होता है, सिर्फ ब्लैक मनी नहीं, जो मजदूर आते हैं काम करने, कॉन्ट्रैक्टर उनको कैश में पैसे देते हैं और कैश गायब होने से पूरा रियल एस्टेट सेक्टर बैठ गया था। अब आप देखिए, जो खेत से निकलकर काम ढूंढते हैं सबसे पहले वो कंस्ट्रक्शन में जाते हैं और कंस्ट्रक्शन सेक्टर बैठ गया, इसका मतलब खेत से निकलकर जो लोग काम ढूंढ रहे थे उनको कोई काम नहीं मिल रहा था। नोटबंदी से यह भी कहा गया था कि बड़ी कंपनियों में नौकरियां बढ़ेंगी और ये क्यों अच्छा है, क्योंकि यहां पर नौकरी पक्की होगी और साथ में पैसा भी ज्यादा मिलेगा लोगों को। लेकिन बिल्कुल उल्टा हुआ है। तीन साल बाद आप देखिए, मई से अगस्त 2019 में पिछले साल की तुलना में ऐसे कंपनियों में, ऐसे क्षेत्रों में उनसठ लाख नौकरियां कम हो गई हैं और लोग शहर छोड़कर गांव वापस चले गए हैं खेती में काम करने के लिए, वहां पर काम बढ़ गया है। किसी भी विकासशील देश के लिए खेती में काम कम होना चाहिए और वहां से लोगों को फैक्ट्री और सर्विस सेक्टर में नौकरी मिलना चाहिए।
लेकिन नोटबंदी के कारण इसका बिल्कुल उल्टा हुआ है। एक आखिरी डेटा आपके लिए छोड़ के जाता हूं। आप देखिए, नोटबंदी से पहले टोटल जितना मार्केट में कैश घूम रहा था उसका 12% लोगों ने घर पे रखा हुआ था और इसलिए नोटबंदी किया गया था कि वो सारा पैसा बैंक में वापस आ जाए। एक साल बाद 2017-18 में जाकर वो 12% 26% हो गया, यानी कि डबल से ज्यादा पैसा अब लोग घर पर रखने लगे थे। अगर नोटबंदी का कोई रिपोर्ट कार्ड बनता तो 100 में से उसको बिल्कुल जीरो मिलता, यानी कि अंडा। और अगर नोटबंदी को कोई नौकरी मिली होती तो वो नौकरी चली जाती। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी जी तो वापस आ गए और उन पर कोई सवाल भी नहीं किया जाएगा, क्योंकि पूरी नेशनल मीडिया उनके गोद में बैठी हुई है।